हाय फ्रेंड्स, SHRII KITCHEN में आपका स्वागत है। आज हम बनाएंगे पुदीना राइस। पुदीना राइस बहुत ही टेस्टी बनेगा, जैसा कि लगता है अमृत की तरह। इसे आप अपना घर पे ज़रूर ट्राई कीजिए। इस रेसिपी को हम जान लेंगे। पहले हम कढ़ाई में थोड़ा सा तेल डालेंगे, फिर उसमें हरी मिर्ची, तीन चार हरी मिर्ची को काट के इसमें डालेंगे। अब इसमें कश्मीरी मिर्ची या बैडगी मिर्ची पाँच छः इस तरह डाल के फ्राई करेंगे। इससे मसाला का फ्लेवर भी बहुत ही अच्छा बनेगा। फिर अब इसमें आधा चम्मच मेथी, एक चम्मच धनिया और एक चम्मच जीरा, एक चम्मच तिल डालेंगे और एक चम्मच पीले मूंग दाल और एक चम्मच उड़द दाल, आधा चम्मच राई। इन सब मसाले को इस तरह भूनेंगे अच्छे से। देखिए इतना भूनना ज़रूरी है, इसके कच्चेपन निकल जाएगा। अब तीन चार लहसुन की कलियां डालेंगे इसमें। अब इसे मिक्सी जार में डाल के इसका पाउडर बनाएंगे। देखिए पाउडर भी बना सकते हैं, अभी मैंने पेस्ट बना दिया। अब हम धनिया और पुदीना के पत्ते को इस तरह अच्छे से साफ करके इसे एक बाउल में डाल देंगे। अब पुदीना और धनिया के पत्ते को मिक्सर जार में एक बार हल्के से, ज़्यादा नहीं, एक बार घुमाएंगे। देखिए इतना रफ। अब एक कुकर में एक चम्मच घी डाल रही हूँ। अब इसमें काजू भी मिलाएंगे और दो चम्मच मैंने मूंगफली डाल दिया और थोड़ा सा कड़ी पत्ता। जो हमने पेस्ट बनाया था धनिया और पुदीने की, उसे भी तेल में डाल के दो तीन मिनट के लिए इस तरह पकाएंगे। अब इसमें हम जो पेस्ट बना के रखे थे मसालों का, उस पेस्ट को भी इसी तरह एक मिनट के लिए और पकाएंगे। गैस को स्लो रखते हुए पकाएंगे। अब हम एक छोटा सा नींबू के साइज़ का इमली लेंगे, फिर थोड़ा सा इतना गुड़ इसमें मिलाएंगे। देखिए इस तरह इसका पेस्ट बना के इसी मसाले में डाल देंगे और स्वाद अनुसार नमक डालेंगे। अब देखिए हमारा मसाला बनके रेडी हो चुका है। अब मैं इधर चार सौ ग्राम चावल ले रही हूँ। आप अपने हिसाब से थोड़ा चावल ज़्यादा भी डाल सकते हो।
हम इधर कुकर में सीटी भी एक लगा सकते हैं, नहीं तो इसी तरह पानी ऐड करके मसाले के साथ चावल को पकने दे सकते हैं। मैं तो सीटी नहीं लगाई हूँ, ऐसे ही चावल को पकने दिया था पानी के साथ। अब देखो हमारा पुदीना राइस बन के रेडी है। खुशबू भी बहुत ही बढ़िया आ रहा है। आप ज़रूर इसे एक बार ट्राई कीजिए। झटपट में 10 मिनट में आपका खाना बन के रेडी हो जाएगा। बच्चे सब बहुत ही पसंद करेंगे। अगर आपको जल्दी से टिफ़िन बनाना है तो इसी रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिए। पुदीना राइस खाने में तो बहुत ही टेस्टी बनेगा। मैं पुदीना राइस का टेस्ट ले रही हूँ, बहुत ही टेस्टी है। आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिए, फिर वीडियो को भी लाइक दीजिए। स्वस्थ रहिए, खुश रहिए, खाते रहिए। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।